Hey everyone, welcome to today's physics class. आज हम एक छोटा सा टॉपिक करने वाले हैं logic gates, जिसमें से एक या दो नंबर का क्वेश्चन आपको आपके टैट और कमीशन एग्जाम में दिखने को मिल जाता है। तो सिंपल सा टॉपिक है और इजी भी होगा, और साथ में हम इस इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। तो हमें पता है जो सिग्नल्स हैं वो कितने टाइप के होते हैं, analogue signal and digital signals. Analogue signals किस तरह के हो जाते हैं, इस तरह के कुछ, और जो डिजिटल सिग्नल हैं वो किस तरह के होते हैं, इस तरह से। तो जो डिजिटल सिग्नल्स हैं वहाँ पे हम क्या करते हैं, लॉजिक गेट्स का यूज़ करते हैं। तो जो लॉजिक गेट्स हैं ये कोई डिवाइस ना हो कि एक तरह से लॉजिक्स हैं। जैसे कि आप अपनी डेली लाइफ में बहुत सारे लॉजिक लगाते हो, अगर आपको जो स्काई है उसमें स्टार्स दिख रहे हैं तो उसका क्या लॉजिक हो गया कि ये रात का टाइम है। अगर स्काई ब्लू दिखता है, रेड दिख रहा है, तो आपको क्या लगेगा, पता है कि ये क्या है, दिन का टाइम है। तो इस तरह से क्या है, लॉजिक्स हैं। और वैसे ही हम क्या करते हैं, डिजिटल सिस्टम में या सिग्नल्स में भी कुछ लॉजिक्स का यूज़ करते हैं, जिन्हें क्या बोल देंगे, लॉजिक गेट्स बोल देंगे। और जो बेसिक लॉजिक गेट्स हैं वो क्या आ जाएंगे हमारे पास, AND gate, not gate and OR gate. और इनके कॉम्बिनेशन से और भी गेट्स बन जाएंगे, जैसे कि नैंड एंड नॉर। बट जो बेसिक गेट्स हैं वो क्या आ जाएंगे, एंड, नॉट और और। और जो यूनिवर्सल गेट हैं वो क्या आ जाएंगे, नैंड एंड नॉर। तो सबसे पहले बात करेंगे बेसिक गेट्स की, जिसमें पहला है एंड गेट। एंड गेट का सिंबल इस तरह से आ जाएगा हमारे पास। एंड गेट में हमें क्या मिलेंगी, दो इनपुट्स होंगी हमारे पास, जिसे ए और बी बोल दिया, और एक आउटपुट होगी हमारे पास। तो जब भी हम लॉजिक गेट्स की बात करते हैं तो लॉजिक गेट में क्या चीज़ आती है, या तो हमारे पास क्या मिलेगी, हमें आउटपुट क्या मिलेगी, या तो हाई मिलेगी या लो मिलेगी। ओके, या तो मतलब क्या होगा, वन होगा या ज़ीरो होगा। हाई को हम क्या बोल देंगे, वन बोल देंगे, लो को हम ज़ीरो बोल देंगे। ओके, इसके बीच में कोई चीज़ नहीं होगी, आउटपुट हाई होगी, लो होगी, ठीक है, मिडल में कुछ नहीं होगा। तो जब हमें एंड गेट की बात कर रहे हैं, अगर इसका ट्रुथ टेबल देखें तो हमें दो इनपुट्स मिल रही हैं, ठीक है। तो जब हमारे पास मान लो दोनों इनपुट्स क्या हैं, लो हैं या ज़ीरो हैं, तो आउटपुट भी हमें क्या मिलेगी, ज़ीरो मिलेगी।
ठीक है, इस तरह से डिनोट किया। इसको आप क्या पढ़ोगे, ए एंड बी, ना कि ए डॉट बी। तो जब दोनों ही क्या है, दोनों ही इनपुट्स लो हैं या ज़ीरो हैं तो आउटपुट भी क्या होगी, ज़ीरो होगी, लो होगी। अब मान लो दोनों में से एक जो इनपुट है वो क्या है, वन है और दूसरी ज़ीरो है, उस केस में भी हमें आउटपुट क्या मिलेगी, ज़ीरो ही मिलेगी। तो इसका क्या मतलब हुआ कि एंड गेट के केस में अगर हमें आउटपुट हाई चाहिए तो दोनों ही इनपुट्स क्या होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए, तभी हमारे पास जो आउटपुट है वो हाई आएगी। ओके, उसके बाद आता है OR gate and not gate. जो और गेट है उसमें भी हमारे पास क्या होंगी, इनपुट्स, टू इनपुट्स होंगी और इसका कुछ सिंबल इस तरह से आ जाएगा और आउटपुट कितनी मिलेगी, वन आउटपुट मिलेगी। और इसे किस तरह डिनोट करेंगे, ए और बी। तो और गेट के ट्रुथ टेबल से अगर हम देखें तो और गेट में अगर दोनों ही जो इनपुट्स हैं ज़ीरो हैं, लो हैं, तो आउटपुट भी क्या मिलेगी हमें, लो मिलेगी, ज़ीरो मिलेगी। बट अगर एक भी इनपुट क्या है, हाई है या दोनों ही इनपुट्स हाई हैं तो दोनों ही केस में हमें क्या मिलेगी, आउटपुट हाई मिलेगी, वन मिलेगी। मतलब और गेट के केस में क्या होना चाहिए, आउटपुट हाई होने के लिए कम से कम एक इनपुट क्या होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए। ठीक है, ये आ गया हमारे पास और गेट। जैसे कि और गेट के एग्जाम्पल की बात करें तो जो कार्स होती हैं उसमें सेफ्टी मेजर के हिसाब से सेंसर का यूज़ किया जाता है कि जब भी क्या करें कोई कोलिजन हो कार के साथ, व्हीकल के साथ, तो जो एयर बैग्स हैं वो क्या हो जाएं, ओपन हो जाएं। तो इस केस में दो सेंसर्स का यूज़ किया जाता है। अगर तो अगर एक सेंसर भी उस कोलिजन को डिटेक्ट कर लेता है तो एयर बैग्स क्या हो जाते हैं, ओपन हो जाते हैं। मतलब इनपुट अगर एक भी इनपुट क्या है, हाई है, तो आउटपुट हमें हाई मिल जाएगी। ओके, और अगर ऑब्वियसली दोनों ही हाई है तब भी आउटपुट हमें क्या मिलेगी, हाई मिलेगी। यहाँ पे आप ये साइन को नहीं देखोगे कि प्लस है तो one plus one is equal to two हो जाएगा, नो, यहाँ पे जो प्लस है वो और के लिए यूज़ करते हैं तो वन प्लस वन भी क्या होगा, वन ही होगा। उसके बाद आता है नॉट गेट. नॉट गेट का ये हमारे पास क्या आ गया, सिंबल आ गया। नॉट गेट में हम क्या करेंगे, केवल एक इनपुट का यूज़ करेंगे और आउटपुट भी हमें क्या मिलेगी, एक ही मिलेगी। इसे इस तरह पढ़ेंगे ए नॉट. तो जो नॉट है वो क्या करता है, इनपुट को इन्वर्ट कर देता है। मतलब अगर हमारे पास इनपुट क्या है, ज़ीरो है, तो आउटपुट हमें वन मिलेगी, और अगर हमारे पास इनपुट वन है, हाई है, तो आउटपुट हमें क्या मिलेगी, ज़ीरो मिलेगी, लो मिलेगी।
तो अब आप बोलोगे कि ऐसा किस केस में होता है कि हम इनपुट तो हाई दे रहे हैं बट आउटपुट हमें ज़ीरो मिलती है, लो मिलती है। तो ये कहाँ पे यूज़ होता है ये वाला लॉजिक? जो सोलर सेल्स हैं, सोलर या हम क्या करते हैं, सोलर लाइट्स का यूज़ करते हैं घरों में या स्ट्रीट लाइट्स स्ट्रीट्स में। तो उसमें क्या चीज़ आ जाती है कि दिन के टाइम पे क्या है, इनपुट मिलती है। मतलब दिन के टाइम पे क्या है, सूरज की किरणें हैं वो क्या करती हैं, इनपुट देती हैं सोलर सेल को। बट उस टाइम आप क्या देखते हो कि जो बल्ब है वो ग्लो नहीं करता है। मतलब इनपुट तो हमें हाई मिल रही है बट जो आउटपुट है वो क्या मिल रही है हमें, लो मिल रही है, ज़ीरो मिल रही है। बट वैसे रात को देखें तो रात को क्या है, सूरज अवेलेबल नहीं है, ठीक है, जो मतलब सोलर सेल है वो चार्ज नहीं हो रहा है। इनपुट तो क्या है हमारे पास, इनपुट हमें मिल रही है ज़ीरो बट आउटपुट हमें क्या मिल रही है, वन हाई मिल रही है। उस रात के टाइम पे तो जो लाइट है वो क्या कर रही है, ग्लो कर रही है। तो ये किसकी वजह से हो गया, ये कौन सा लॉजिक हो गया, ये हो गया लॉजिक नॉट गेट का कि इनपुट क्या है, लो होने के बाद भी हमें आउटपुट क्या मिलती है, रात के टाइम को हाई मिलती है, वन मिलती है। तो ये आ गए basic gates and or and not. अब इसके बाद आता है यूनिवर्सल गेट। फर्स्ट क्या आ गया, नैंड गेट। जो नैंड गेट है वो किस तरह बनता है, नॉट एंड एंड गेट के कॉम्बिनेशन से बनता है। मतलब हम क्या करेंगे, हमें पता है एंड गेट में हम क्या करते हैं, दो इनपुट्स देते हैं। ये क्या आ गया हमारे पास, एंड गेट का सिंबल आ गया। अब इसमें क्या कर देंगे, हम एक नॉट गेट का यूज करेंगे। ओके, ये नॉट गेट का सिंबल आ गया और ये मिल गई हमें आउटपुट। हमने क्या की, दो इनपुट्स दी और एक हमें क्या मिल गई, आउटपुट मिल गई। और इस आउटपुट को क्या कर दिया, नॉट गेट है इसलिए नॉट गेट होने की वजह से नॉट गेट क्या करता है, इनपुट को इन्वर्ट कर देता है। तो इसने आउटपुट को क्या कर दिया, सॉरी इनपुट को क्या कर दिया, इन्वर्ट कर दिया। तो इसका ट्रुथ टेबल देखें अगर, तो अगर इसमें क्या देख रहे हो, अगर दोनों जो हमारे पास इनपुट्स हैं लो हैं तो आउटपुट हमें क्या मिल रही है, हाई मिल रही है। वैसे ही अगर दोनों में से एक भी हमारे पास इनपुट क्या है, वन है, हाई है, तब हमें क्या मिल रही है, तो आउटपुट हमें हाई मिल रही है। और अगर हमारे पास क्या है, दोनों ही इनपुट्स जो हैं वो हाई हैं तो आउटपुट हमें क्या मिल रही है, लो मिल रही है, ज़ीरो मिल रही है। ठीक है, तो ये क्या आ गया, नैंड गेट। और अगर इसको कॉम्बिनेशन में लिखें तो ये इस तरह का सिंबल आप यूज़ करोगे कि ये किसके लिए यूज़ कर रहे हो आप, ये कर रहे हो एंड गेट के लिए। और ये वाला जो कर रहे हो, ये गोला सा, ये किसके लिए यूज़ कर रहे हो आप, नॉट गेट के लिए।
फिर आता है नॉर गेट। अब नॉर गेट है वो किससे बनता है, नॉट और और के कॉम्बिनेशन से। और गेट में हम पता है हम क्या करते हैं, दो इनपुट्स का यूज़ करते हैं, और एंड गेट में हम, सॉरी नॉट गेट में हम क्या करते हैं, एक इनपुट मिलती है हमें और एक ही आउटपुट मिलती है। तो ये आ गई हमारे पास इनपुट्स और हमें आउटपुट मिल गई इस तरह से। अगेन क्या कर देगा, नॉट गेट क्या कर देगा, जो इनपुट है उसको इन्वर्ट कर देगा। तो इसका जो कॉम्बिनेशन में देखें इस तरह आप बना सकते हो इसका सिंबल। और अगर इसके ट्रुथ टेबल की बात करें तो हमारे पास एक ही केस में जो आउटपुट है वो हाई होगी जब दोनों जो इनपुट्स हैं हमारे पास क्या होंगी, लो होंगी। अदरवाइज क्या होगा, अगर एक भी इनपुट हमारे पास क्या हुई, ज़ीरो हुई, या दोनों ही इनपुट्स हमारे पास क्या हुई, वन हुई, तो इन दोनों ही केसेस में क्या होगा, जो आउटपुट है वो क्या होगी, ज़ीरो होगी। ठीक है, तो मतलब नॉर गेट के केस में आउटपुट हमें एक ही बार क्या मिलेगी, हाई मिलेगी, जब दोनों इनपुट्स हमारे पास क्या होंगी, लो होंगी। तो बेसिक गेट भी देख लिए, यूनिवर्सल गेट भी देख लिए। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करते हैं। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the universal gate is NAND gate, OR gate, AND gate या फिर नन ऑफ द अबव. तो यूनिवर्सल गेट्स कौन से बताए थे, नैंड एंड नॉट. तो यहाँ पे सॉरी नैंड एंड नॉर, तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या है, नैंड गेट अवेलेबल है, तो राइट आंसर आ जाएगा ए नैंड गेट। नेक्स्ट है द इन्वर्टर इज. अब इन्वर्टर वर्ड का यूज मैं बार बार कर चुकी हूँ। इन्वर्ट कौन सा गेट करता है इनपुट को, नॉट गेट, तो आंसर आ जाएगा ए नॉट गेट. नेक्स्ट है the inputs of a NAND gate are connected together, the resulting circuit is. जो नैंड गेट की बात करें उसमें हम किस तरह देखते हैं कि ये दो इनपुट्स दी हमने, और नैंड गेट में क्या करेंगे, पहले नैंड सॉरी एंड गेट का यूज़ करेंगे, उसके बाद हम क्या करते हैं, फॉलो करते हैं इसको एक नॉट गेट से। तो अगर इन्होंने बोला कि जो नैंड गेट है उसमें इनपुट्स को कनेक्ट किया, द रिजल्टिंग सर्किट इज, जो रिजल्टिंग सर्किट है वो क्या बन जाएगा, तो ये दोनों इनपुट्स आ गए और रिजल्टिंग सर्किट हमारे पास क्या बन गया, ये बन गया। तो ये क्या है, नॉट गेट है, तो आंसर आ जाएगा सी नॉट गेट. नेक्स्ट है the only function of not gate is to. Not gate का क्या फंक्शन है, इन्वर्ट करता है इनपुट सिग्नल्स को, बी आ जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है when an input signal is one is applied to a not gate the output is. हमें क्या बोला, अगर इनपुट हमने वन दी और गेट कैसा है, नॉट गेट है, तो आउटपुट क्या हो जाएगी, नॉट गेट क्या कर देगा, इनपुट को इन्वर्ट कर देगा, तो हमारे पास जो आउटपुट है वो कितनी आ जाएगी, ज़ीरो आ जाएगी। तो ए आ जाएगा हमारे पास राइट आंसर। उसके बाद है a single transistor can be use to build dash gate.
हम क्या करते हैं, एक सिंगल ट्रांजिस्टर का यूज़ कर रहे हैं, तो इससे किस तरह का गेट बनता है? तो सिंगल ट्रांजिस्टर का यूज़ किया मतलब हमारे पास इनपुट क्या है, वन है। और वन इनपुट किस केस में होती है, और गेट में कितनी इनपुट्स होती हैं, दो। नॉट गेट में जो इनपुट होती है वो कितनी होती है, वन। बाकी सारे जो एंड गेट है, नैंड गेट है, नॉर गेट है, इनमें कितनी इनपुट्स होती हैं, टू। तो सिंगल ट्रांजिस्टर का यूज़ हम कौन सा गेट बनाने के लिए कर सकते हैं, नॉट गेट. तो राइट आंसर आ जाएगा बी, नॉट गेट. ठीक है, तो ये आज के लिए क्वेश्चन हो गए और बेसिक गेट्स के बारे में बात कर ली, यूनिवर्सल गेट्स के बारे में बात कर ली। ठीक है, दैट्स ऑल फॉर टुडे। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, जिससे कि नई वीडियोस की अपडेट आपको मिल जाए।